जय जोहार दोस्तों, आज से छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 से रिलेटेड थ्योरी प्लस MCQ series की शुरुआत करने जा रहे हैं, जिसमें आज का हमारा टॉपिक है आर्थिक स्थिति एक समीक्षा। देखिए, छत्तीसगढ़ देश का छब्बीसवें क्रम का राज्य है, जिसका गठन 1 नवंबर 2000 को किया गया और छत्तीसगढ़ जो है वो 23 वर्ष के पूर्ण युवावस्था में प्रवेश कर चुका है। युवावस्था के भरपूर ऊर्जा के साथ छत्तीसगढ़ पूरे देश में अग्रणी राज्य बनने की कतार में है। खनिज संपदा, वन बाहुल्य एवं शांतिप्रिय राज्य का दर्जा छत्तीसगढ़ को दिया गया है। धान की खरीदी की बात करें तो खरीफ वर्ष 2022-23 में 107.53 लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी छत्तीसगढ़ में किया गया। ठीक है, देखिए धान की खरीदी जो 2023-24 में मैंने एक न्यूज़ से इसको लिया है, तो चौबीस लाख बहत्तर हज़ार तीन सौ दस किसानों से कितनी समर्थन मूल्य पर एक सौ चवालीस लाख बानवे हज़ार मीट्रिक टन धान की खरीदी किया जा चुका है। ठीक है, अगला है हमारा चार प्रमुख नदी प्रणाली हैं, महानदी, गोदावरी, नर्मदा और गंगा। ये क्या है? चार प्रमुख नदी प्रणाली हैं जो कि जल ग्रहण क्षेत्र करती हैं। इसके बाद महानदी, इंद्रावती, हसदेव, शिवनाथ, अरपा, ये क्या है? राज्य की प्रमुख नदियां हैं। छत्तीसगढ़ राज्य की जलवायु सह आर्द्र है और छत्तीसगढ़ राज्य की जो औसत वार्षिक वर्षा है वो 1200 से 1500 मिलीमीटर है। ठीक है, छत्तीसगढ़ राज्य की औसत वार्षिक वर्षा 1200 से 1500 मिलीमीटर है। भारत का कुल क्षेत्रफल की बात करें तो बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर भारत का कुल क्षेत्रफल है और छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल एक लाख पैंतीस हज़ार एक सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर है। छत्तीसगढ़ का भौगोलिक क्षेत्रफल पूरे देश के क्षेत्रफल के हिसाब से बात करें तो चार दशमलव एक एक प्रतिशत है और प्रदेश का वन क्षेत्रफल जो है वो उनसठ हज़ार सात सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर है। प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्रफल का 44.2 प्रतिशत है। राज्य के वन आवरण की दृष्टि से छत्तीसगढ़ का जो देश में स्थान है वो कौन सा है? तो चौथा स्थान है। ठीक है, अगला देखेंगे हम लोग, राज्य की कुल जनसंख्या लगभग 2.55 करोड़ है, जिसमें लगभग 70% जो जनसंख्या है वो कृषि कार्य में संलिप्त है। ठीक है, राज्य में कितनी जनसंख्या है? तो 2.55 करोड़ है, जिसमें 70% जो जनसंख्या है वो कृषि कार्य करती हैं। राज्य में लगभग चालीस दशमलव एक जीरो प्रतिशत लाख जो हैं वो कृषक परिवार हैं, जिसमें लगभग बयासी प्रतिशत लघु एवं सीमांत श्रेणी के हैं। इसके बाद अगला पॉइंट है, छत्तीसगढ़ में वर्तमान में चार सहकारी शक्कर कारखाने जो हैं वो संचालित हैं। एक पहला है भोरमदेव सहकारी शक्कर कारखाना जो कि कवर्धा जिला में है। इसके बाद दंतेश्वरी मैया सहकारी शक्कर कारखाना जो कि बालोद में स्थित है। तीसरा है महामाया सहकारी शक्कर कारखाना जो कि अंबिकापुर में है और लौहपुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल सहकारी शक्कर कारखाना ये पंडरिया में स्थित है। छत्तीसगढ़ के वर्तमान में कितना 14 मिलेट जिले जो है वो चिन्हांकित किए गए हैं। छत्तीसगढ़ में वर्तमान में 14 मिलेट जिले के रूप में चिन्हांकित किया गया है। अगला पॉइंट है sample registration system SRS report 2018-20। ठीक है, देखिए छत्तीसगढ़ राज्य मात्र मृत्यु दर प्रति एक लाख में बोला है। 2001 से 3 में कितना था? तो तीन सौ था, जो कि 2018-20 में कितना हो गया है, घटकर एक सौ सैंतीस पर आ गया है। इसके बाद छत्तीसगढ़ राज्य शिशु मृत्यु दर प्रति 1000 बच्चे में 2001 में कितना था, देखिए राज्य का जब स्थापना हुआ उस टाइम का बात का रिपोर्ट है, उस टाइम था 77, ठीक है, जो कि 2022 में कितना हो गया है, 38 हो गया है, घटकर कितना हो गया, 38। देखिए एसडीजी के अनुसार 2030 तक मातृ मृत्यु दर को 100 से कम लाने का लक्ष्य रखा गया है और 2030 तक शिशु मृत्यु दर को 15 तक लाने का लक्ष्य रखा गया है। अगला हमारा अगला पॉइंट है जीएसडीपी में क्षेत्रवार प्रतिशत वृद्धि दर स्थिर कीमतों पर, ठीक है। सबसे पहले कौन सा क्षेत्र है, कृषि क्षेत्र। देखिए कृषि क्षेत्र का जो औसत वृद्धि है 2012 से लेकर 2024 तक वो 4.90% है, जो कि 2023-24 में 3.23% अनुमानित है। जीएसडीपी में हिस्सेदारी देखें तो 2011-12 में 18.10% था, जो कि 2023-24 में घटकर 15.32% पर आ गया है। उद्योग की बात करें तो 2012 से लेकर 24 तक 7.36% था, जो कि 2023-24 में कितना अनुमानित है, तो 7.13% अनुमानित है। जीएसडीपी में हिस्सेदारी देखें तो 2011-12 में 47.27% था, जो कि 2023-24 में 53.50% पर आ गया है। सेवा क्षेत्र को देखें तो सेवा क्षेत्र में जो औसत वृद्धि है 2012 से लेकर 24 तक वो 5.3% है और 2023-24 के लिए 5.02% अनुमानित है। जीएसडीपी में हिस्सेदारी देखें तो 2011-12 में चौंतीस दशमलव तिरसठ प्रतिशत था, जो कि 2023-24 में इकतीस दशमलव उन्नीस प्रतिशत पर आ गया है, ठीक है। अगला पॉइंट देखेंगे दोस्तों, प्रति व्यक्ति आय। देखिए प्रति व्यक्ति आय की बात करें तो भारत का जो भारत का देखेंगे तो भारत का प्रति व्यक्ति आय है एक लाख पचासी हज़ार आठ सौ चौवन रुपये, ठीक है। और छत्तीसगढ़ का प्रति व्यक्ति आय कितना है, एक लाख सैंतालीस हज़ार तीन सौ इकसठ रुपये। अगला पॉइंट है वर्ष 2023-24 में धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी, ठीक है, तो धान सामान्य धान का देखें तो 2040 रुपये प्रति क्विंटल था 2022-23 में, ठीक है, और जो कि 2023-24 में कितना कर दिया गया है तो 2183 रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। और 2022 की तुलना में 2023-24 में कितने की वृद्धि हुई है तो 143 रुपये की वृद्धि किया गया है। ग्रेड ए धान की कीमत देखें तो 2060 रुपये प्रति क्विंटल था 2022-23 में, जो कि वृद्धि करके 2023-24 में कितना कर दिया गया, 2203 रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है और एक सौ तिरालीस रुपये की इसमें भी वृद्धि हुई है। धान खरीदी 2022-23 में खरीफ वर्ष में देखें तो खरीफ वर्ष 2022-23 में 23.42 लाख किसानों से समर्थन मूल्य पर 107.53 लाख टन धान की खरीदी की गई थी। किसानों को इक्कीस हज़ार नौ सौ तिरसठ करोड़ रुपए धान का समर्थन मूल्य जो है वो भुगतान किया जा चुका है अब तक, ठीक है। अगला पॉइंट देखेंगे, राज्य की बैंकिंग गतिविधियां मार्च 2023 की स्थिति में, ठीक है। देखिए छत्तीसगढ़ की बैंकिंग गतिविधियों में निरंतर वृद्धि हो रही है। राज्य में कुल देखें तो कुल बैंकों की संख्या सैंतालीस है और शाखाओं की संख्या तीन हज़ार तीन सौ अड़तीस है। एटीएम की संख्या तीन हज़ार चार सौ इक्यानवे है। अगला पॉइंट है राज्य में सिंचाई योजना है। तो देखिए मार्च 2023 की स्थिति में प्रदेश में वृहद, मध्यम एवं लघु सिंचाई योजनाओं से सृजित सिंचाई क्षमता कितनी है, इक्कीस दशमलव पाँच दो लाख हेक्टेयर हो गई है। वर्तमान में वृहद सिंचाई योजनाएं कितनी है तो तीन है, मध्यम सिंचाई योजनाएं उनतीस है, लघु सिंचाई योजनाएं एक हज़ार नौ सौ पैंतालीस है। इसके साथ ही कृषि उपज मंडी छत्तीसगढ़ में कितनी है तो 69 है और कृषि उप मंडियां हैं 121, ठीक है। अगला पॉइंट देखेंगे दोस्तों वन क्षेत्र के बारे में। तो छत्तीसगढ़ का जो आरक्षित वन है वो पच्चीस हज़ार सात सौ बयासी दशमलव एक सात वर्ग किलोमीटर है, जो कि 43.13 प्रतिशत है। और संरक्षित वन जो है वो चौबीस हज़ार छत्तीस दशमलव एक जीरो वर्ग किलोमीटर है, जो कि चालीस दशमलव दो दो प्रतिशत है। और अवर्गीकृत जो है वन है नौ हज़ार नौ सौ चौवन दशमलव एक तीन वर्ग किलोमीटर है, जो कि छः दशमलव छः पाँच प्रतिशत वन क्षेत्र है। और कुल वन क्षेत्र की बात करें तो उनसठ हज़ार सात सौ बहत्तर दशमलव चार जीरो वर्ग किलोमीटर जो है कुल वन क्षेत्र है। वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में एक हज़ार एक सौ ग्यारह दशमलव नौ दो करोड़ रुपए मूल्य के पंद्रह दशमलव आठ तीन लाख मानक बोरा जो है तेंदू पत्ता का उत्पादन हुआ, जो तथा वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में देखेंगे, ठीक है, तो सात सौ नवासी दशमलव नौ एक करोड़ रुपए मूल्य के बारह दशमलव चौरानवे लाख नाइन फोर लाख या बारह दशमलव नौ चार लाख मानक बोरा तेंदू पत्ता का उत्पादन हुआ है, ठीक है। इसके बाद एक खनिज उत्पादन में तो जनवरी 2023 की स्थिति में देखेंगे हम लोग कोयला क्षेत्र का, ठीक है, कोयला का कितना है तो देश के खनिज उत्पादन में छत्तीसगढ़ का जो कोयले का हिस्सा प्रतिशत है वो उन्नीस दशमलव सात छः प्रतिशत है, ठीक है। लौह अयस्क का देखें तो पंद्रह दशमलव नौ जीरो प्रतिशत, चूना पत्थर का है ग्यारह दशमलव जीरो आठ प्रतिशत, बॉक्साइट का चार दशमलव चार तीन प्रतिशत और टीन का जो पूरे देश में उत्पादन है वो हंड्रेड परसेंट छत्तीसगढ़ का है, ठीक है। विगत वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में खनिजों से आए तो देखिए मुख्य खनिजों से आए आठ हज़ार दो सौ उन्यासी दशमलव छः पाँच करोड़ था और गौण खनिजों से आए दो सौ छियालीस दशमलव सात दो करोड़, ठीक है। अगला पॉइंट है हमारा थ्योरी सेक्शन यहीं पे समाप्त होता है। चलिए अब क्वेश्चन करते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य को इनमें से किसका दर्जा नहीं दिया गया है? ऑप्शन है खनिज संपदा, तो देखिए खनिज संपदा का दर्जा दिया गया है, वन बाहुल्य का भी दिया गया है, शांतिप्रिय राज्य का भी दिया गया है, लेकिन जो विकसित राज्य है इसका दर्जा नहीं दिया गया है, ठीक है। इसका क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो विकसित राज्य। अगला है छत्तीसगढ़ में कितने नदी प्रणालियां जल ग्रहण क्षेत्र में शामिल हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा चार नदी प्रणालियां, ठीक है। कौन कौन सी? तो देखिएगा एक तो है महानदी, महानदी, गोदावरी, नर्मदा और गंगा, ये चार नदी जो है वो नदी प्रणाली जो है वो जल ग्रहण क्षेत्र में शामिल है। अगला है, छत्तीसगढ़ राज्य की औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा 1200 से 1500 मिलीमीटर है छत्तीसगढ़ राज्य की औसत वार्षिक वर्षा, ठीक है। नेक्स्ट है, राज्य की कितनी प्रतिशत जनसंख्या कृषि कार्य में करती है? देखिए राज्य की जो 70 प्रतिशत जनसंख्या है वो क्या करती है? कृषि कार्य करती है। इसके अतिरिक्त याद रखिएगा कि 40.10 प्रतिशत जो है छत्तीसगढ़ में कृषक परिवार हैं। कृषक परिवार कितने कृषक परिवार हैं? तो 40.10 प्रतिशत। और छत्तीसगढ़ की 70 प्रतिशत जनसंख्या जो है वो कृषि करती है, ठीक है। याद रखिएगा बयासी प्रतिशत लघु और सीमांत श्रेणी के हैं, लघु प्लस सीमांत। अगला है, छत्तीसगढ़ के कितने जिले मिलेट जिले के रूप में चिन्हांकित हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा चौदह जिले, ठीक है। छत्तीसगढ़ के चौदह जिले जो हैं वो मिलेट जिले के रूप में चिन्हांकित हैं। इसके अतिरिक्त तैंतीस जिले, तो देखिए छत्तीसगढ़ में वर्तमान में कितने जिले हैं? तैंतीस जिले हैं वर्तमान में, ठीक है। अट्ठाईस जिले लिखा हुआ है, तो अट्ठाईस जिले कब थे? तो देखिए अट्ठाईस जिला दो हज़ार बीस में था, ठीक है, दो हज़ार बीस में जब जीपीएम बना। जीपीएम मतलब समझते हैं गौरेला पेंड्रा मरवाही, ठीक है, ये बना तब छत्तीसगढ़ में कितने जिले हो गए थे? अट्ठाईस जिले। और सोलह जिले कब थे? तो देखिए सोलह जिले राज्य स्थापना के समय थे। छत्तीसगढ़ राज्य का जब स्थापना किया जा रहा था तब छत्तीसगढ़ में सोलह जिले थे। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में छत्तीसगढ़ में शिशु मृत्यु दर घटकर कितनी हो चुकी है? तो राइट आंसर हो जाएगा थर्टी एट हो चुकी है, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा कि दो हज़ार एक में दो हज़ार एक में कितना था? सतहत्तर था, जो कि घटकर दो हज़ार बाईस में कितना हो गया है? तो दो हज़ार बाईस में हो गया है अड़तीस। इसके अलावा याद रखिएगा कि दो हज़ार तीस तक दो हज़ार तीस तक पंद्रह लाने का लक्ष्य रखा गया है शिशु मृत्यु दर को। अगला है, छत्तीसगढ़ में मातृ मृत्यु दर प्रति एक लाख जीवित बच्चों पर कितनी है? तो राइट आंसर हो जाएगा थ्री वन हंड्रेड थर्टी सेवन, ठीक है। कब का डेटा है? दो हज़ार अठारह बीस का। दो हज़ार अठारह बीस तक कितना था? एक सौ सैंतीस था, ठीक है, मातृ मृत्यु दर। और ये जो थ्री हंड्रेड सेवेंटी नाइन है दो हज़ार एक से लेकर दो हज़ार तीन, दो हज़ार एक से दो हज़ार तीन तक थ्री हंड्रेड सेवेंटी नाइन था, जो कि घटकर वन हंड्रेड थर्टी सेवन पर आ गया है। और दो हज़ार तीस तक, दो हज़ार तीस तक सौ से कम लाने का लक्ष्य रखा गया है। अगला है, सकल राज्य घरेलू उत्पाद में कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत दर्ज की गई है? तो देखिएगा 16.91 प्रतिशत, ये जो है वो दो हज़ार बाईस तेईस में था। बाईस तेईस में कितना था? तो कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र का हिस्सेदारी प्रतिशत में तो 16.91 प्रतिशत था, सोलह दशमलव नौ एक प्रतिशत, ठीक है। अठारह दशमलव एक जीरो प्रतिशत दो हज़ार ग्यारह बारह में था, दो हज़ार ग्यारह बारह में था, जो कि घट कर कितना हो गया है? पंद्रह दशमलव तीन दो प्रतिशत। यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा पंद्रह दशमलव तीन दो प्रतिशत हो गया है दो हज़ार तेईस चौबीस में।
ठीक है, अगला देखेंगे सकल राज्य घरेलू उत्पाद में कृषि क्षेत्र की औसत वृद्धि 2012 से लेकर 24 तक कितने प्रतिशत दर्ज की गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा चार दशमलव नौ जीरो प्रतिशत दर्ज किया गया, ठीक है। इसके अलावा कृषि क्षेत्र की जो वृद्धि अनुमानित है वो है आपका थ्री पॉइंट टू थ्री प्रतिशत, ठीक है। ये क्या है, दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए कृषि क्षेत्र की वृद्धि अनुमानित है। अगला सवाल है सकल राज्य घरेलू उत्पाद में उद्योग क्षेत्र की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत दर्ज की गई है? तो देखिए उद्योग क्षेत्र की हिस्सेदारी दो हज़ार बाईस तेईस में फोर्टी, दो हज़ार बाईस तेईस में forty nine point eight eight प्रतिशत थी, जो कि दो हज़ार ग्यारह बारह में कितना था, forty seven point two seven प्रतिशत। ये ग्यारह बारह में, ग्यारह बारह में कितना था, forty seven point two seven प्रतिशत, जो कि वृद्धि होकर कितना हो गया, हो गया है, संभावित है तो तिरपन दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत। ये क्या है, संभावित है तेईस चौबीस में। तेईस चौबीस के लिए कितना संभावित है, तो तिरपन दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तिरपन दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत, ठीक है। उद्योग क्षेत्र की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत दर्ज की गई है, तो तिरपन दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत। अगला है सकल राज्य घरेलू उत्पाद में उद्योग क्षेत्र की औसत वृद्धि 2012 से लेकर 24 तक कितने प्रतिशत दर्ज की गई है, तो राइट आंसर हो जाएगा सेवन पॉइंट थ्री सिक्स प्रतिशत, ठीक है। इसके अलावा दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए कितना अनुमानित है, तो सात दशमलव एक तीन प्रतिशत। दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए उद्योग क्षेत्र की वृद्धि कितनी अनुमानित है, तो सात दशमलव एक तीन प्रतिशत। अगला है सकल राज्य घरेलू उत्पाद में सेवा क्षेत्र की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत दर्ज की गई है, तो देखिए दो हज़ार बाईस तेईस में, दो हज़ार बाईस तेईस में कितनी दर्ज की गई थी, तो दो हज़ार बाईस तेईस में तैंतीस दशमलव इक्कीस प्रतिशत दर्ज किया गया था, ठीक है। इसके अलावा दो हज़ार ग्यारह बारह में thirty four point six three प्रतिशत दो हज़ार ग्यारह बारह में कितना दर्ज किया गया था, चौंतीस दशमलव छः तीन प्रतिशत, जो कि घटकर कितना हो गया है, इकतीस दशमलव एक नौ प्रतिशत। दो हज़ार तेईस चौबीस में घटकर कितना हो गया है, इकतीस दशमलव एक नौ प्रतिशत संभावित है, ठीक है। यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सेवा क्षेत्र की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत दर्ज की गई है, तो इकतीस दशमलव एक नौ प्रतिशत। अगला सवाल है सकल राज्य घरेलू उत्पाद में सेवा क्षेत्र की औसत वृद्धि 2012 से लेकर 24 तक कितने प्रतिशत दर्ज की गई है, तो राइट आंसर हो जाएगा पाँच दशमलव तीन सात प्रतिशत, ठीक है। इसके अलावा दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए सेवा क्षेत्र की वृद्धि कितनी अनुमानित है, तो पाँच दशमलव जीरो दो, ठीक है, पाँच दशमलव जीरो पर दो प्रतिशत दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए सेवा क्षेत्र की वृद्धि अनुमानित है। अगला सवाल है वित्तीय वर्ष 2023-24 में प्रति व्यक्ति आय कितना अनुमानित है, तो देखिए वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए प्रति व्यक्ति जो आय है वो एक लाख सैंतालीस हज़ार तीन सौ इकसठ रुपये अनुमानित है, ठीक है। इसके अतिरिक्त 2022-23 में एक लाख तैंतीस हज़ार आठ सौ अंठानवे रुपये अनुमानित था और भारत का जो इंडिया का भारत का जो प्रति व्यक्ति आय है वो एक लाख पचासी हज़ार आठ सौ चौवन रुपये, ठीक है, दो हज़ार तेईस चौबीस का। अगला सवाल है, वर्ष 2023-24 में धान खरीदी के दौरान न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी कितना था? देखिए सामान्य धान का पूछा है, ठीक है, तो कितना था 2023-24 का? तो दो हज़ार एक सौ तिरासी रुपये। राइट आंसर कितना हो जाएगा? दो हज़ार एक सौ तिरासी रुपये। इसके अलावा याद रखिएगा ये दो हज़ार बाईस तेईस का, बाईस तेईस का सामान्य धान का है, ठीक है, सामान्य सामान्य धान का कितना रुपये था? दो हज़ार चालीस रुपये। और ये है ग्रेड ए का दो हज़ार साठ, दो हज़ार बाईस तेईस का ग्रेड ए का, ग्रेड ए धान का कितना? दो हज़ार साठ रुपये प्रति क्विंटल। और 2023-24 का जो ग्रेड ए धान का कीमत है वो कितना है? दो हज़ार दो सौ तीन रुपये प्रति क्विंटल। अगला अगला क्वेश्चन देखेंगे, खरीफ वर्ष 2022-23 में कुल कितने टन धान समर्थन मूल्य पर खरीदा गया? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एक सौ सात दशमलव पाँच तीन लाख मीट्रिक टन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में छत्तीसगढ़ में कुल बैंकों की संख्या कितनी है? तो देखिए वर्तमान में छत्तीसगढ़ में कुल सैंतालीस बैंक है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा 47। अगला है, वर्तमान में छत्तीसगढ़ राज्य में कुल शाखाओं की संख्या कितनी है? तो राइट आंसर हो जाएगा तीन हज़ार तीन सौ अड़तीस शाखाएं हैं। इसके अलावा एटीएम की जो संख्या है वो कितनी है? तीन हज़ार चार सौ इक्यानवे एटीएम है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में राज्य में कुल कितनी बृहद सिंचाई योजनाएं निर्मित हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा तीन बृहद सिंचाई योजनाएं निर्मित हैं। इसके अलावा जो मध्यम सिंचाई योजनाएं हैं वो कितनी है? तो मध्यम सिंचाई योजनाएं 29 है और एक हज़ार नौ सौ पैंतालीस लघु सिंचाई योजनाएं हैं, लघु। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में छत्तीसगढ़ में कितने कृषि उपज मंडियां हैं? तो देखिए वर्तमान में छत्तीसगढ़ में कुल उनहत्तर कृषि उपज मंडियां हैं, ठीक है। और उप मंडियां कितनी है छत्तीसगढ़ में? उप मंडियां, तो राइट आंसर हो जाएगा 121। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ राज्य में कितने प्रतिशत आरक्षित वन है? तो राइट आंसर हो जाएगा 43.13% जो है छत्तीसगढ़ में आरक्षित वन है। इसके अतिरिक्त 40.22% जो है वो संरक्षित वन है, चालीस दशमलव दो दो प्रतिशत संरक्षित वन और सोलह दशमलव छः पाँच प्रतिशत जो है ये आपका अवर्गीकृत वन है, अवर्गीकृत वन, ठीक है। अगला सवाल है, छत्तीसगढ़ राज्य में कितने वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में संरक्षित वन है? तो राइट आंसर हो जाएगा चौबीस हजार छत्तीस दशमलव एक जीरो वर्ग किलोमीटर में संरक्षित वन है, ठीक है। इसके अलावा आरक्षित वन कितना है? तो पच्चीस हजार सात सौ बयासी दशमलव सत्रह वर्ग किलोमीटर में आरक्षित वन है, आरक्षित वन है। इसके अतिरिक्त अवर्गीकृत जो वन है वो नौ हजार नौ सौ चौवन दशमलव एक तीन वर्ग किलोमीटर में आपका अवर्गीकृत वन है, अवर्गीकृत वन। अगला सवाल है, वर्ष 2023-24 में कितने लाख मानक बोरा तेंदूपत्ता का उत्पादन हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा बारह दशमलव नौ चार लाख, ठीक है। इसके अतिरिक्त पंद्रह दशमलव आठ तीन लाख जो है ये दो हज़ार बाईस तेईस में तेंदूपत्ता का उत्पादन हुआ। अगला क्वेश्चन है, राज्य में जनवरी 2023 की स्थिति में देश के कोयला खनिज उत्पादन में छत्तीसगढ़ राज्य का हिस्सा कितना प्रतिशत रहा? देखिए कोयला खनिज उत्पादन में बोला है, ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस दशमलव सात छः प्रतिशत। इसके अतिरिक्त याद रखिएगा कि ग्यारह दशमलव जीरो आठ प्रतिशत चूना पत्थर का उत्पादन, चूना पत्थर, और पंद्रह दशमलव नौ जीरो प्रतिशत लौह अयस्क, लौह अयस्क और जीरो चार दशमलव चार तीन प्रतिशत आपका बॉक्साइट, बॉक्साइट में योगदान है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देश के टीन उत्पादन में छत्तीसगढ़ राज्य का हिस्सा कितना प्रतिशत है? ऑप्शन है सत्तर प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत, नब्बे प्रतिशत या फिर सौ प्रतिशत। इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। Thank you.